हम इस वीडियों बात करेंगे टोप 5 नियों विंदी डप बेस्ट एक्सेन एडवंचर मुवीज को इन मुवीज में आपको एक्सेन एडवंचर क्राइम दुले ड्रामा सब कुछ देखने को मिल जागा इस लिश्ट को सुरू करने से पहले जिसने भी तक चैनल को सब्सक्रा सब्सक्राइब नहीं किया कर ले हमारी नंबर 5 की मुवी होने वाले जिये श्ट्रॉव यह मुवी साइफ़ एक्सेन एडवंचर पर होने वाली है मुवी में कहानी दिखाई गई है हमारी दुनिया के जहां पर मोसम बहुत ज्यादा खराब होता है और जहां बारिस जिसकि क्लाइमेट को कंट्रोल किया जा सकता है लेकिन इसमें देख सकते हो को हमारी next rates बमःवने ब्इयूटी एनड डावींस्ट यह मुवी एक्चेन एडवि करतेशी ड्रामा पर होने वाली है मोवी मैं कहानी दिखाई बहुत हिगमंडी प्रिंस की जो एक दिन अपना बर्थडे बना रहा होता तभी वहाँ पर एक बोड़ी ओरत आती है जो इसे एक फोन देती है ये इसका मजाब उड़ाता है और ये बोड़ी ओरत इसको सराब दे देती है जिसकी वज़े से ये बहुत बगसूरत हो जाता है जिसके बाद मुविव में क्या कुछ होता ही सबकुछ आप इस खर्णा में देखिए इस मूवो को आप होट्स्टार पर हिंदी में देख सकते हूह सबस्क्राइब कर सकती है है इस से क्या कुछ होता है यह सब कुछ आप इस मुवी में देखिए इस मुवी को आप नेट्विच पर हिंदी में देख सकते हो हमारी next movie वने वाली Riders of Justice यह मुवी एक शन कमीडि ड्रामा पर होने वाली मोवी में कहाने दिखाईए है एक जिसकी वाइब की देथ एक ट्रेन हाथसे में हो जाती है जिसके बाद ये बहुत दुखी रहने लगता और अपनी बेटी की साथ रह रहा होता लेकिन एक दिन इसे पता चलता है कि इसकी वाइब का कोई एक्सिडेंट नहीं बलकि मर्डर होता है आखिर इसकी वाइब को किसी ने वर्क्रियों वारा और ये किस तरह अपनी वाइब का बदलन लेता है इस सब कुछ आप इस मूवी में देखी इस मूवी को आप प्राइम वीडियो पर हिंदी में दिख सकते हो हमारी लास्ट मूवी होने वाली ओन कॉइट ओन दी वेस्टन फांट ये मूवी वर एक्सें ड्रामा पर होने वाली है मूवी में कहानी दिखाई जर्मन और फ्रांस के बीच में चल रहे वर की जहां पर जर्मन की हालत बहुत खराब होती है इसलिए वो नए जवानों की ज जोइन करनेता है और वर में जाने के बाद उसकी हावा टाइट हो जाती है इसके बाद वर में सर्वाइब कर पाता है और नहीं इस अब कुछ आप इस मूवी में देखिए इस मूवी को आप नैट्पिलिस पर हिंदी में देख सकते हो जो गाइज यह मूवीज आपको पसंद है जोगी एंसी ही और मूवीज को देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल दोस्ट पैप करें